हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। जैसा कि आपको पता है कि शाम को छः बजे कक्षा नौ की NCERT गणित होती है, तो उसी क्रम में हम उपलब्ध हैं लेकर के आपकी क्लास। बच्चों, बहुत से लोग जुड़े हैं जिनके कमेंट आ रहे हैं, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन पहले पढ़ाई बाद में बातचीत, ठीक है। exercise 13.2 में टोटल 11 क्वेश्चन है, क्या मैं सही बोल रहा हूँ? NCERT बुक वाले जल्दी कमेंट करके बताओ। कुल 11 क्वेश्चन है ना, जिसमें से मैं 8 से 9 क्वेश्चन बता दूँगा, 2 से 3 क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क होगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने कहता है कि ऊंचाई 14 यानी 14 सेंटीमीटर वाले एक लंब वृत्तीय बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल 88 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यानी आपको सी एस ए दिया है, कर्व सरफेस एरिया दिया है, तो बेलन के आधार का व्यास यानी डायमीटर आपको फाइंड करना है। बेलन क्या है, कैसे है, आइए मैं आपको इधर एक फिगर बना के दिखा देता हूँ। साइड में देखिए यहाँ फिगर, ये क्या है, बेलन है। बेलन जिसको इंग्लिश में सिलेंडर बोला जाता है। इसकी हाइट 44 दी गई है बाबू, यानी ये आपकी जो हाइट है वो कितना है, 44 है। ये कितना है, 44 सेंटीमीटर है। सेंटीमीटर में कह रहा है ना, क्यों? हाँ, आगे अब देखो इसमें जो जो दिया है पहले लिख लो। लिखो भाई यहाँ पे सब फटाफट दिया है। गिवन, गिवन क्या क्या गिवन है, एच दिया है इसमें 44 सेंटीमीटर, ओके नो डाउट। आपको सी एस ए दिया है, यानी कर्व सरफेस एरिया इसमें दिया है 88 सेंटीमीटर का स्क्वायर, एंड इसमें डी इक्वल टू आर, ये डी इक्वल टू आर मैं काहे को बोल रहा हूँ अभी आगे आपको पता चलेगा, आगे बढ़ते चलिए। ठीक है, ओके। अब देखिए एक्चुअली जो फार्मूला होता है, यहाँ पे नीचे लिखिए, चूंकि कर्व सरफेस एरिया बराबर, या फिर ऐसे लिख लीजिए तो, तो, तो आप जानते हो ना C S A, curve surface area ना, चूंकि पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश में लिख लेंगे आप शॉर्टकट में, C S A equal to pi R H, ये मैं आपको बहुत अच्छे से बताया हूँ, जानते हो ना। तो ये आपको 88 दिया है, क्यों भैया दिया है ना, टू इंटू पाई का मान twenty two upon seven into R, यहाँ से हमें आर की ही वैल्यू फाइंड करनी है क्योंकि हमें आर पता नहीं है। हम्म, समझ रहे हो, आर मिल जाएगा तो फिर व्यास मिल जाएगा। चलो आर इंटू एच, एच का वैल्यू 44। अब देखिए एच का मान तो मैंने 44 रख दिया, लेकिन इसमें ध्यान दो यार, ये 44 दिया है कि 14 दिया है, सॉरी एक मिनट देखो तो क्वेश्चन में देखो स्क्रीन पर 14 सेंटीमीटर दिया है ना, 1 4 14 दिया है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। आ जाओ इधर आ जाओ। ये बबुआ कितना दिया है, 1 4 14 दिया है, तो इसे 1 4 14 कर लो, इसे 1 4 14 कर लो और आसान हो जाएगा, ठीक है। ये 7 से कट जाएगा, सात दूना चौदह, तो आपका 88 इसको गुणा करोगे तो 44 टू जाइए 88 इंटू आर, यानी हम कह सकते हैं कि आर की वैल्यू कितना आ गया? वन आ गया। यहाँ से किसी को कोई डाउट नहीं। आपसे डायमीटर पूछा गया था ना, बेलन के आधार का व्यास पूछा गया था। भाई सिंपल है, सिंपल है रे बाबा, निकाल लेना। हम्म, हो जाएगा ना? हाँ हो जाएगा ना, यही पूछा था। यहाँ पे आप निकाल लो फिर, डी इक्वल टू आर होता है तो आर का मान एक है तो डी का मान आ जाएगा टू सेंटीमीटर। बस ये आंसर आ गया, किसी को कोई डाउट नहीं ना? लिख लीजिए जल्दी से, कुछ भी कहना है कमेंट करके बताइए फट से। तो आपका ये क्वेश्चन हो गया बेटा। अगला सेकंड क्वेश्चन स्क्रीन पर है, बहुत जल्दी ध्यान दीजिए। जो बच्चे इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें बहुत जल्दी ले लें, वीडियो को रोक के पुश करके फट से आगे बढ़ रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से स्क्रीन पर। कह रहा धातु की एक चादर से एक मीटर ऊंची और 140 सेंटीमीटर के आधार वाली बंद बेलना का टंकी बनाई जानी है। इस कार्य में कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी? क्वेश्चन सेकंड देख रहे हो, समझ में आ रहा है ना? हाँ चलिए इसका फिगर बनाते हैं एकदम सेम टू सेम ऐसे। फिगर देखिए ऊपर आपको दिख रहा है सेकंड क्वेश्चन का। ऐसे कुछ एक क्या करना है, टंकी बनाना है जो एक मीटर ऊंची है और 140 सेंटीमीटर व्यास वाली है, ठीक है, 0.7 मीटर चौड़ी है, यानी ऊंची थोड़ी सी ज़्यादा है बस, और चौड़ाई भी लगभग उसी के एवरेज में है, तो ऐसे बना दिया गया, ठीक है। आइए इसको थोड़ा और सुंदर कर दीजिए, सुंदर आकार बना दीजिए, टंकी ही है तो। इसकी ऊंचाई दिया है बाबू आपको, कितना दिया है, वन मीटर, और इसका जो व्यास है वो जीरो पॉइंट सात मीटर होगा ना। अच्छा तो कुछ बोल रहा है ना, यानी ये कुल मिला के 140 है सेंटीमीटर में टोटल। ओके, जो इसमें दिया है लिख लीजिए, लिखिए हाइट, क्वेश्चन सेकंड है, लिखिए दिया है given H equal one metre, okay यही तो दिया है। डी इक्वल दिया है बबुआ आपको 140 सेंटीमीटर इक्वल 0.7 मीटर। ध्यान रखना सब कुछ मीटर में दिया है तो मान आप मीटर में रखोगे, और मीटर में चेंज करना आपको आना चाहिए, नौ में पहुंचे हो, नहीं आएगा तो कमेंट करके बता देना। हम्म, और क्या दिया है, आर बराबर दिया है क्या? अगर नहीं दिया तो ऐसे कर लेना, ठीक है, डी अपान टू। यहाँ पे ध्यान दो, एक मिनट भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे ये तो one point four zero metre हो जाएगा, ये ऐसे नहीं कन्वर्ट होगा भाई, सौ से भाग करोगे ना आप इसे, इतना मीटर हो जाएगा, लेकिन अभी आपको फ़िलहाल कुछ करना है नहीं। यहाँ पे इसको चेंज करना है। One forty upon two equal ये सत्तर सेंटीमीटर आएगा, इक्वल ज़ीरो पॉइंट सात मीटर। ये, ठीक है, ये आपका आ रहा गया। अब देखिए हमें टोटल कह रहा है कि कितने वर्ग मीटर की चादर की आवश्यकता होगी, यानी इस टंकी को बनाने में टोटल कितनी चादर लगेंगे, हम कह सकते हैं टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे, संपूर्ण पृष्ठ निकालेंगे इस टंकिया का, बस वही आंसर है। आपने पढ़ा है, लिख लीजिए टंकी का संपूर्ण पृष्ठ बराबर, शॉर्टकट में इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें T S A equal two pi R into H plus R, यही होता है ना, यही होता है ना, लिख लीजिए two pi R into H plus R. तो टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात इंटू आर, आर का वैल्यू बाबू कितना आया है, जीरो पॉइंट सात आया मीटर में, इंटू एच का मान वन है और आर का मान जीरो पॉइंट सात है। ध्यान देना ये कट जाएगा, जीरो पॉइंट वन आएगा, ये forty four into zero point one into one point ये भी सेवन आएगा। समझ में आ रहा है ना? देखो इसका गुणा करोगे सत्रह चौका अड़सठ के आठ हासिल आया, छः सत्रह चौका अड़सठ, दो सत्तर, ये छिहत्तर, क्यों सही जा रहा है, चौहत्तर आएगा यार। हम्म सत्रह चौका अड़सठ और अड़सठ में छः जोड़ोगे तो चौहत्तर आएगा। वन वन टू डिजिट पे यहाँ पॉइंट हो जाएगा, सेवन पॉइंट फोर एट मीटर का स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ पे खत्म हुआ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिए ध्यान से, ध्यान दीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन आपके लिए अगली क्लास में बताएँगे, क्योंकि आप बहुत बड़ी क्लास नहीं देखते हो बच्चों। आज की क्लास यहीं पे एंड करेंगे। कुछ भी कहना है कमेंट करके बताना। बहुत से बच्चे जुड़े हैं, कमेंट कर रहे हैं, आपका कमेंट लिखित में आज रिप्लाई मिलेगा। मैं कुछ पढ़ नहीं पाऊंगा क्योंकि बहुत टाइम कम है, ठीक है। PVRstudy ऐप डाउनलोड करके आप हमसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं, प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिएगा। Thank you.